हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, वीडियो में शुरू करूं उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे वीडियो को पहली बार आप देख रहे हैं, तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले समय में आपको फ्लाइट और ट्रेवल्स की हर लेटेस्ट जानकारी मिलती रहे। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कि इंडिया सऊदी डायरेक्ट फ्लाइट के बारे में। जो भी लोग अभी इंतजार कर रहे हैं, इंडिया में वैक्सीन लगवा चुके हैं और डायरेक्ट सऊदी जाने का इंतजार कर रहे हैं और अभी तक उन्होंने जाने का फैसला नहीं किया है, तो वो सारे लोग जल्द से जल्द इंडिया से सऊदी अरब निकल जाएं वाया दुबई होकर। उसकी वजह ये है कि सऊदी हुकूमत ने जो छुट्टी बढ़ाई है, यानी एग्जिट री एंट्री वीज़ा बढ़ाया है फ्री में, वो 30 नवंबर तक बढ़ाया है। इसके अलावा जो इकामा बढ़ाया है वो भी 30 नवंबर तक ही फ्री में बढ़ाया है। तो अगर अब आप ज़्यादा दिनों तक इंतज़ार करते हैं और फ्लाइट ओपन नहीं होती है डायरेक्ट इंडिया से सऊदी अरब के लिए, उन लोगों के लिए जो लोग इंडिया में वैक्सीन के दोनों डोज लगवा चुके हैं, तो उन लोगों के लिए मुश्किलें होंगी आने वाले दिनों में, क्योंकि आपको 15 नवंबर तक हर हाल में निकलना ही निकलना है, क्योंकि आपको दुबई में 14 दिन स्टे भी करना है और 30 नवंबर तक आपकी छुट्टी बची हुई है, तो 15 नवंबर तक आपको इंडिया से दुबई निकलना ही पड़ेगा। इस लिहाज से दोस्तों आपका इंतज़ार करना कहीं ना कहीं पर आपके लिए नुकसानदेह ही साबित होगा। अगर सऊदी हुकूमत 30 नवंबर के बाद छुट्टी नहीं बढ़ाती है, फ़्लाइटें ओपन नहीं होती हैं, तो फिर आपके लिए दिक्कतें होंगी। तो जो भी लोग अभी बचे हुए हैं, जो लोग इंतज़ार कर रहे हैं सऊदी डायरेक्ट फ़्लाइट के लिए, तो वो सारे लोग अब इंतज़ार ना करें और कोशिश करें कि जल्द से जल्द सऊदी अरब के लिए निकल जाएँ वाया दुबई होकर। हालांकि पंद्रह नवंबर के बाद अगर आप जाने का फैसला करते हैं तो फिर आपको जुगाड़ू काम करना होगा दो दिन वाला। जो आ, कुछ लोग जुगाड़ू काम करते हैं कि दुबई में दो दिन ही स्टे करते हैं, दो दिन स्टे करने के बाद सऊदी अरब निकल जाते हैं। तो उस तरीके का अगर आप काम नहीं करना चाहते हैं, आप चौदह दिन स्टे करना चाहते हैं, तो पंद्रह नवंबर तक आप हर हाल में निकल जाएं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से अभी फ्लाइट को लेकर कुछ भी नहीं बताया गया है। इसके अलावा दोस्तों आने वाले दिनों में आपका छुट्टी पेपर बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, इकामा फ्री में बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, ये भी कहना मुश्किल है। तो इसलिए दोस्तों आप कोशिश करें कि 15 नवंबर तक हर हाल में निकल जाएं इंडिया से सऊदी अरब वाया दुबई होकर। तो बहरहाल दोस्तों, ये आपके लिए एक जानकारी है कि ज़्यादा समय तक इंतज़ार करने वाला नहीं है, क्योंकि बहुत लंबे समय तक आपने इंतज़ार कर भी लिया है, देख भी लिया है और सऊदी हुकूमत ने फ़्लाइट भी ओपन नहीं की उन लोगों के लिए जो लोग होम कंट्री में वैक्सीनेटेड हैं। तो इसलिए बहुत लंबे अरसे तक इंतज़ार करना कहीं ना कहीं पर आपके लिए ही नुकसानदेह साबित होगा। तो बहरहाल दोस्तों, ये आपको डिसाइड करना है कि आपको कब निकलना है, कब नहीं निकलना है। लेकिन जो मौजूदा हालात हैं, जो मौजूदा परिस्थितियां हैं, उस लिहाज से अगर देखें तो आपका इंडिया से सऊदी अरब जाना ही बेहतर होगा इसके अलावा दोस्तों, जब आप इंडिया से दुबई के लिए ट्रेवल कर रहे हो, जब आप इंडिया से दुबई जा रहे हो, तो आपको अपने पेपर को बहुत ही केयरफुली चेक करना है कि आपके डॉक्यूमेंट्स सही हैं या नहीं है, पूरे पेपर कंप्लीट है या नहीं है, किसी पेपर की कमी तो नहीं है। तो ये चीज़ें भी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से चेक करना पड़ेगा, नहीं तो आप एयरपोर्ट से वापस हो सकते हैं। तो मैं डॉक्यूमेंट्स आपको बता देता हूँ, वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास प्रॉपर होने चाहिए। पहली बात, आपका जो भी पासपोर्ट होना चाहिए उस पर कम से कम छः महीने की वैलिडिटी तो होनी ही चाहिए, यानी छः महीने से कम का समय उस पर ना बचा हो। ऐसा ना हो कि पाँच महीने बाद या तीन महीने के बाद आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो रहा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। छः महीने का तो होना ही चाहिए कि छः महीने से ज़्यादा का समय आपके पासपोर्ट पर अभी बचा हुआ है। इसके अलावा दुबई का आपके पास टूरिस्ट वीज़ा होना चाहिए एक महीने का, वीज़ा के साथ में इंश्योरेंस होना चाहिए, आपकी फ़्लाइट की टिकट होनी चाहिए इंडिया से दुबई के लिए। इसके अलावा आपका दुबई से वापसी का भी टिकट होना चाहिए, जिसको आप डमी टिकट बोलते हैं, रिटर्न टिकट, वो भी होना चाहिए, क्योंकि ये टिकट बाद में कैंसिल हो जाता है, ये केवल फॉर्मेलिटी होती है, एयरपोर्ट पर चेक करते हैं। और जो रिटर्न टिकट होगा ये आप ध्यान रखिएगा कि जिस दिन आप इंडिया से दुबई के लिए ट्रेवल कर रहे हो, जिस दिन टिकट हो उससे एक महीने के अंदर का रिटर्न टिकट होना चाहिए, क्योंकि जो भी आपका वीज़ा होता है टूरिस्ट खास तौर पर वो एक महीने का होता है, जो भी लोग वाया दुबई होकर जा रहे हैं, तो रिटर्न टिकट जो भी होगा वो एक महीने के अंदर के ही वापसी का होगा। इसके अलावा आपके पास आईसीए का अराइवल रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, और अगर आपका पासपोर्ट इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड वाला है, यानी ईसीआर पासपोर्ट है, आपके लास्ट वाले पेज पर जहां पर आपके पिता का नाम और आपका एड्रेस लिखा हुआ है, आपके पिता के नाम के ठीक ऊपर इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड अगर लिखा हुआ है तो ओके टू बोर्ड का मैसेज भी आपको अपडेट कराना पड़ेगा अपने टिकट पर, वो बहुत ज़रूरी है। इस वजह से बहुत सारे लोग एयरपोर्ट से वापस लौटते हैं, ओके टू बोर्ड की जानकारी न होने की वजह से कई सारे लोग एयरपोर्ट से वापस लौट आते हैं। इसके अलावा आपके पास होटल की बुकिंग होनी चाहिए, अगर होटल की बुकिंग नहीं है तो आपके पास दुबई का किसी का भी आईडी मंगा लेना, बता देना एयरपोर्ट पर कि मैं इनके पास जा रहा हूँ, वो आईडी आप शो कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी एयरपोर्ट पर। और अड़तालीस घंटे के अंदर का पीसीआर टेस्ट का निगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए, वैक्सीन की सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए। तो इतने पेपर आप कंप्लीट रखेंगे जब आप इंडिया से दुबई के लिए ट्रेवल कर रहे हो। और तो ये चीज़ें आप दोस्तों ध्यान रखेंगे, जिसकी वजह से आप आराम के साथ ट्रेवल कर पाएंगे और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी एयरपोर्ट पर। तो बहरहाल दोस्तों, अगर आप निकलना चाहते हैं तो जल्द से जल्द निकल जाइए, पंद्रह नवंबर तक इंडिया से दुबई निकल जाइए, उसके बाद फिर सऊदी चले जाना। तो ये दोस्तों आपके लिए कुछ जानकारी थी। बहरहाल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।